तो गुड मॉर्निंग गाइज, अभी एक घंटा घर पे था मैं देहरादून के, यहाँ से मैं निकल चुका हूँ हरिद्वार के लिए। तो जी आज का ट्रिप लगने वाला है अपना हरिद्वार का, देहरादून से हरिद्वार के लिए। सिग्नल अभी हुआ नहीं है तो देख के निकलना पड़ेगा भाई, और मेन रोड से जाएंगे, मेन हाईवे से जाएंगे एक्चुअली। चलो जी चलो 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 चलो। तो ट्रिप मज़ेदार होने वाला है भाई, बहुत सालों के बाद जा रहा हूँ मैं आज हरिद्वार। पता नहीं कैसा हाईवे बना है और कैसा नहीं। तो जी अभी देहरादून का टोल आने वाला है, देहरादून से हम निकल चुके हैं बाहर और यहाँ से अब पहला टोल आएगा हरिद्वार जाते हुए। लेकिन बाइक में टोल नहीं लगेगा, अगर आप कार वगैरह से आ रहे हो तो टोल लगेगा, लेकिन मैं बता रहा हूँ उसके लिए फिर भी। भाई रोड तो अच्छी बन गई, ज़बरदस्त रोड है ये। रोड क्या हाईवे है पूरा भाई, 4 लेन हाईवे है। मैं तो फर्स्ट टाइम आ रहा हूँ भाई इस हाईवे से ना हरिद्वार। मैं जब ये कभी हाईवे बना ही नहीं था उससे पहले ही कभी आया था देहरादून से हरिद्वार के लिए। ज़बरदस्त भाई, अल्टीमेट। नया गांव मियाँ वाला, अभी हम पहुंच चुके हैं नया गांव मियाँ वाला में। ये देखो पहाड़, और इधर मसूरी के तो दिख ही नहीं रहे भाई, कोहरा लगा हुआ है। देहरादून में बहुत ज़्यादा पोल्यूशन हो गया भाई, बहुत हद से ज़्यादा। एक तो इतने आदमी नहीं है देहरादून में ना जितने वाहन हो गए हैं, बहुत ज़्यादा भाई, बहुत ज़्यादा। भाई हरिद्वार के नज़ारे दिखाते हैं आज तुम्हें, पहले तो इस रोड के दिखाते हैं, इस हाईवे के नज़ारे दिखाते हैं कैसा बना हुआ है। मैं खुद पहली बार देख रहा हूँ भाई आज इस हाईवे को, देहरादून से हरिद्वार के लिए जो हाईवे बना है 4 लेन, मैं फर्स्ट टाइम जा रहा हूँ इस पर। और हरिद्वार यहाँ से दिखा रहा है 45 किलोमीटर, 45 किलोमीटर हरिद्वार। ओ भाई यहीं पे पीछे लिखा था 45 किलोमीटर, यहाँ पे लिखा है 41 किलोमीटर। 4 किलोमीटर आ गए क्या 4 कदम चलते ही भाई। यहाँ पे कुछ नहीं पता भाई, इन हाईवे वालों के जो बोर्ड लगे होते हैं ना, कोई गारंटी नहीं है इनकी। ये देखो भाई नज़ारे, ओ भाई साहब सुबह सुबह का टाइम और ऐसा मौसम और ऊपर से ये नज़ारे, वाह। ओ भाई ये गाय तो इसको ही खा जाएगी ऐसा लग रहा है। जबरदस्त भाई जबरदस्त। और यहाँ पे अभी जंगल सा आया ना तो और ठंड सी महसूस हुई है।
मजेदार भाई, मन ही नहीं कर रहा है कि कैमरा ऑफ कर दूं <laughs> कहीं नज़ारे मिस ना हो जाए। भाई मैंने कितने पीछे बोला था कि टोल आ चुका है, अब आया है वो टोल कितने किलोमीटर के बाद ये तो मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन मैंने कितने पीछे बोल दिया था भयंकर कि टोल आ गया है, लेकिन वो शायद मेरे पढ़ने का फ़र्क रहा, गलती मेरी है, क्योंकि उस पर शायद लिखा था कि टोल रोड प्रारंभ, मतलब टोल रोड स्टार्ट हो चुकी है। मुझे लगा कि टोल आ गए हैं, लेकिन टोल अब आया है। ये कहाँ पे, ये लच्छी वाला में I think ये टोल ना कितने का होगा मुझे नहीं पता भाई इस चीज़ का, क्योंकि मैं कभी गाड़ी से आया नहीं इधर। मैं तो ये रोड बनने के बाद फर्स्ट टाइम आ रहा हूँ आज। गजब के नज़ारे हैं भाई, दोनों तरफ जंगल, राजाजी नेशनल पार्क, और भाई हाथियों का दबदबा है इधर, हाथी रहते हैं, कभी भी रोड पे आ सकते हैं। ऐसी मैंने वीडियो देखी है बहुत सारी कि कभी भी हाथी निकल के रोड पे आ जाते हैं, तो बड़ी दिक्कत होती है फिर। हरिद्वार ऋषिकेश एयरपोर्ट 10 किलोमीटर, ऋषिकेश 31 और हरिद्वार 37 किलोमीटर। डोए वाला उपमार्ग शुरू। लच्छी वाला अगर जाना है तो इधर से जा सकते हो आप। यहाँ पे वही बढ़िया वाटर पार्क है, मस्त वाला नेचुरल वाटर पार्क। भाई रोड देखो ना, ओ भाई साहब मजेदार भाई, मजेदार, जबरदस्त है भाई ये रोड, जबरदस्त।
तो जी ऋषिकेश के लिए यहाँ से आप लेफ्ट जा सकते हो और हरिद्वार के लिए जाओगे राइट। तो भाई हरिद्वार के लिए अगर आपको जाना है तो राइट जाना होगा ऊपर की तरफ, और ऋषिकेश के लिए जाना होगा लेफ्ट। तो भाई रोड अल्टीमेट है भाई, ज़बरदस्त रोड है एकदम, बहुत ही अल्टीमेट रोड है। तो जी ये जो सामने दिख रहा है ये है आपका हरिद्वार ऋषिकेश ओवरब्रिज, और इसके नीचे से लेफ्ट जाओगे आप ऋषिकेश के लिए। यहाँ से अगर आप लेफ्ट मुड़ते हो तो ऋषिकेश के लिए जाओगे और राइट के लिए जाओगे हरिद्वार। तो हमें जाना है अभी हरिद्वार और मुड़ जाते हैं राइट के लिए। तो भाई ये देखो यहाँ पे नज़ारे ज़बरदस्त। ऊपर का जो रोड है, जो ओवरब्रिज है, ये पीछे ऋषिकेश के लिए जा रहा है। और ये है यहाँ पे सोंग नदी। तो भाई यहाँ से नीचे से सोंग नदी जा रही है और ऊपर से हम जा रहे हैं। तो भाई रोड अल्टीमेट है। बस इस रोड में कमी ये है कि जहाँ पे ओवरब्रिज बने हुए हैं ना भाई, वहाँ पे ना गाड़ी बाइक ना ऐसे हिलते हुए चलती है। और ये देखो ये चल रहे हैं यहाँ पे विक्रम, जो कि हरिद्वार से ऋषिकेश के लिए चलते हैं। तो आप अगर ट्रैवलिंग करना चाहते हो इनसे तो इनसे भी हरिद्वार से ऋषिकेश या ऋषिकेश से हरिद्वार जा सकते हो।
भाई नज़ारे ज़बरदस्त है, सुबह सुबह ना मज़ा आ गया ये ट्रिप करके ना, अल्टीमेट। तो जी ये देखो बोर्ड यहाँ पे सामने लिखा हुआ है हरिद्वार है, यहाँ से 13 किलोमीटर मात्र, और दिल्ली 200 समथिंग है। कितना था ध्यान नहीं रहा मुझे, कितना था याद नहीं आया। और ये देखो ऊपर से रेलवे लाइन जा रही है I think इसके ऊपर से। भाई ज़बरदस्त ज़बरदस्त, अल्टीमेट है भाई ये, अल्टीमेट तकड़े वाला, मज़ा आ रहा है, मज़ा फुल ऑन मज़ा आ रहा है भाई, ज़बरदस्त। तो जी ये पहुंच गए हम ऑलमोस्ट हरिद्वार में। देखो तिरंगा झंडा अपना लहरा रहा है और राइट साइड में देखो शिव शंकर की मूर्ति जो कि बहुत फेमस है भाई हरिद्वार में, आपने वेब सीरीज में हर जगह देखा होगा इसको। ये देखो भाई साहब जबरदस्त। तो हरिद्वार में आपका स्वागत है, हर की नगरी में आपका स्वागत है, बोलो हर हर महादेव। तो भाई ये राइट साइड में पूरी हर की पैड़ी है और यहाँ पे सामने देखोगे राइट साइड में वो है मनसा देवी का मंदिर, वो देख रहे हो आप सामने मनसा देवी का मंदिर है ऊपर चोटी पे, पहाड़ों की चोटी पे। और इधर लेफ्ट साइड में है चंडी देवी का मंदिर, वो वहां पे पहाड़ों की चोटी पे। भाई जबरदस्त, भाई क्या ही नज़ारे हैं सुबह सुबह के भाई, बहुत ही अल्टीमेट। और नीचे पार्किंग में ना बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ लगी हुई, तो इससे समझ में आता है कि भाई हरिद्वार में बहुत ज़्यादा भीड़ है। तो ये देखो भाई जी सुबह सुबह साइकिलिंग कर रहे हैं। भाई साइकिलिंग का भी अलग ही क्रेज चढ़ रहा है लोगों के ऊपर। ये देखो भाई साहब को, ये सुबह सुबह मस्त मोला होके साइकिलिंग कर रहे हैं, मज़ा आ रहा है। रोड भी अच्छी है, खाली पड़ी है रोड, ज़्यादा भीड़ भड़ाका नहीं है। तो हम जाएंगे यहाँ से नीचे से, क्योंकि ऊपर से नहीं जाएंगे, अब हम जाएंगे नीचे से, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि ओवर ब्रिज से होते हुए हम ज़्यादा ही आगे निकल जाए हरिद्वार में, क्योंकि पता नहीं चलता भाई। और यहाँ पे लिखा भी नहीं है कहीं पे ना, बोर्ड होने चाहिए एक्चुअली ना। तो जी यहाँ से हम, लेकिन यार नीचे से आने में ना ये बड़ी दिक्कत होती है। ये देखो अब ना यहाँ पे मिलेगा जाम जहाँ तक मुझे लगता है, लेकिन सुबह का टाइम है, I think शायद हम निकल जाए आसानी से। यार ऊपर से आना था कि नीचे से आना था, चलो खैर नीचे से आ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अभी जाम वगैरह कुछ नहीं है। यहाँ से किधर जाएंगे किधर जाएंगे, ओके बोर्ड लगा हुआ है भाई, यहाँ से हम राइट मुड़ेंगे। तो जी यहाँ से हम मुड़ चुके हैं, यहाँ से मुड़ेंगे हम राइट, ले लिया हमने यहाँ से राइट। तो भाई हम बिल्कुल सही पहुँचे हैं, ऊपर से नहीं जाना था, अगर ऊपर से जाते तो फंस जाते। अब हम यहाँ पे थोड़ी देर रुकेंगे, चाय वाय पियेंगे, देखते हैं रुकने का। चलो रुकते हैं यहाँ पे। तो जी यहाँ पे हम 5 मिनट के लिए रुके थे, लगभग 10-15 मिनट रुके होंगे, चाय वाय पी अपनी मस्त कड़क वाली, और अब यहाँ से चलते हैं, निकलते हैं यहाँ।
तो जी ये है अमरापुर घाट, नया घाट बना है भाई हरिद्वार में ना, अल्टीमेट बहुत ही ज़बरदस्त घाट है ये, बहुत ही सुंदर, नीट और क्लीन। और ये देखो भाई ऊपर ना सामने क्या मस्त मूर्ति लग रही है, भगीरथ जी की मूर्ति है ये। ये देखो सामने ऊपर जबरदस्त भाई, कैमरे में पता नहीं कितनी कैद हुई होगी और कितनी नहीं। और ये देखो भाई यहाँ पे ना ये वाले ब्रिज बड़े मस्त लगते हैं भाई, बहुत ही अल्टीमेट लगते हैं ये वाले ब्रिज ना, मजा आ जाता है। नीचे माँ गंगा बह रही है और ऊपर से हम जा रहे हैं। तो ये देखो जबरदस्त है भाई, मज़ेदार। और अभी हम यहाँ से जाएंगे राइट, राइट ले लेंगे यहाँ से और सीधे पहुँच जाएंगे। ये सीधे रास्ता जाता है हर की पौड़ी। सुबह सुबह भाई जो टूरिस्ट कल आए थे वो सुबह सुबह अब निकल रहे हैं अपने घर की तरफ को, और सबके चेहरे पे भाई खुशी का माहौल, खुशी देखो खुशी कितनी है भाई सबके चेहरे पे, भाई सबके चेहरे खिले हुए हैं अपने घर जाने के लिए। तो कल वो घूमे होंगे अच्छे से यहाँ पे। ये देखो ये सब लोग अपने घर जा रहे हैं अभी। और ये पहुँच चुके हैं हम यहाँ पे फुहारा, शिव चौक बोलते हैं एक्चुअली इसको शायद, जहाँ तक मुझे याद आ रहा है। और ये सीधे रास्ता जाता है हर की पौड़ी। तो भाई बहुत ज़्यादा भीड़ है आज हरिद्वार में, हद से ज़्यादा भीड़ है भाई। इतनी भीड़ तो मैंने पीक टाइम पे नहीं देखी जब सावन का महीना होता है और सुबह सुबह के टाइम इतनी भीड़ है। अभी 8:30 बज रहे हैं और हद से ज़्यादा भीड़ हो रही है भाई, बहुत ज़्यादा जाम। तो भाई देहरादून से हरिद्वार आने में हमें लगा 1 घंटा, पूरा पूरा 1 घंटा लग चुका है और 55 किलोमीटर लगे भाई यहाँ तक आने में ना। बाइक चल चुकी है 54.7 किलोमीटर, तो लगभग 55 किलोमीटर ही मान के चलो आप मोटा मोटा। और हरिद्वार में अभी हम पहुंच चुके हैं, हर की पौड़ी के आसपास है, पीछे रेलवे स्टेशन है और बस स्टैंड है। और आगे अगर सीधे जाते हैं तो ये हर की पौड़ी जाता है सीधे रास्ता, पैदल भी जाते हैं लोग और बाकी ई रिक्शा वगैरह से आप जा सकते हो। और अभी तो यहाँ पे मैं देख रहा हूँ भाई तांगे भी चल रहे हैं भाई, ये देखो, ये तो मैंने फर्स्ट टाइम देखे हरिद्वार में। तो चलो बढ़िया है, नई नई चीज़ें आ रही हैं। नहीं तो क्या बोलेंगे, पहले तो बहुत चलते थे, हर जगह ही चलते थे, अब हरिद्वार में भी चलने लगे हैं, बाकी जगह तो सब खत्म ही हो गए हैं ये सब चीज़ें। तो चलो गाइज इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल में नए हो तो चैनल को कर देना सब्सक्राइब और बेल आइकन को कर लेना प्रेस, ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।